हेलो नमस्कार दोस्तों, Study Point nine YouTube channel पे आप सभी का हार्दिक स्वागत। आज है चौदह मई 2023 और आज हम पिछले सात दिनों के करंट का रिवीजन करेंगे। आज संडे है, संडे के अंदर वीकली रिवीजन होता है और जो वीकली रिवीजन के अंदर सुपर फास्ट रिवीजन करेंगे और ये क्लास सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होगी, तो क्लास को एंड तक जरूर देखें। चलते हैं आज के प्रथम क्वेश्चन के ऊपर, रिवीजन के ऊपर। आपको तीस सेकेंड दिए जाएंगे और तीस सेकेंड के अंदर आपको आंसर देना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना। चलते हैं पहले क्वेश्चन के ऊपर। पूर्वोत्तर के किस राज्य में अनुसूचित जनजाति विवाद की वजह से बड़े पैमाने पर दंगे भड़के गए? तो इसके अंदर ऑप्शन नंबर ए है नागालैंड, ऑप्शन नंबर बी है असम, ऑप्शन नंबर सी है मिजोरम, ऑप्शन नंबर डी है मणिपुर। तो इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अब आप इमेज से आप देख सकते हो इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी मणिपुर। ये हो गया, देखो इस प्रकार से दंगे भड़के गए पूर्वोत्तर राज्य के अनुसूचित जनजाति विवाद को लेके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर कि मेरी लेबोन क्रिकेट क्लब जो एमसीसी के नए अध्यक्ष किसे चुने गए? तो ऑप्शन ए है Mark Nicholls, option number B है Greg Barclay, option number C है Amit Kshatriya, option number D है थॉमस बाक। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा मार्क निकोल्स। क्या होगा? मार्क निकोल्स सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं next question, question number third के ऊपर। ब्रिटेन के नए सम्राट कौन बन गए? ऑप्शन नंबर ए है Rishi Sunak, option number B है Angela Merkel, option number C है Kamala Harris, option number D है चार्ल्स तृतीय। तो इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में दो जल्दी से जल्दी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी चार्ल्स तृतीय हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि वोडाफोन समूह की नई सीईओ कौन बन गई है? तो वोडाफोन समूह की नई सीईओ कौन बन गई है? ऑप्शन नंबर ए है Satya Nadella, option number B है सुंदर पिचाई, ऑप्शन नंबर सी है नील मोहन, ऑप्शन नंबर डी है मार्गरेट डेला वेल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा मार्गरेटा डेला वेल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ये पुस्तक है made in India 75 years of business and enterprise 40 years, ठीक है ना। इस पुस्तक के लेखक कौन है? ये किसके ऊपर है? तो ये मेड इन इंडिया के ऊपर 75 इयर्स जो बिजनेस एंटरप्राइज है उसके ऊपर है। ऑप्शन नंबर ए है Smriti Irani, option number B है Amitabh Kant, option number D है Anupam Kher, option number D है गीतांजलि श्री।
तो सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका सही आंसर हो जाएगा अमिताभ कांत। क्या हो जाएगा? अमिताभ कांत। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। मध्य एशिया के किस देश में संविधान को फिर से लिखने के लिए जनमत संग्रह हुआ और बहुमत इसके समर्थन में आया? तो कौन सा देश है? कजाकिस्तान, ऑप्शन नंबर बी है उज्बेकिस्तान, ऑप्शन नंबर सी है किर्गिस्तान, ऑप्शन नंबर डी है तुर्कमेनिस्तान। तो सही आंसर क्या होगा? देखिए साथियों, यदि हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तक ताकि आने वाली ये current affairs की क्लासें हैं, वीकली रिवीजन है, जीके जीएस से संबंधित क्लासें हैं तथा कोई भी वैकेंसी आती है उससे रिलेटेड एडमिट कार्ड या फिर रिजल्ट आने की सूचना आपको सबसे पहले मिल सके, इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सिक्स का? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उज्बेकिस्तान। क्या हो जाएगा? उज्बेकिस्तान। चलते हैं नेक्स्ट की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस राज्य सरकार ने डिज्नीलैंड के आधार पर रामालैंड विकसित करने की योजना बनाई है? तो डिज्नीलैंड के आधार पर रामालैंड विकसित करने की योजना बनाई है, वो बनाई है ऑप्शन नंबर डी, इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि किस देश की महिला क्रिकेटर शबनीम इस्माइल, शबनीम इस्माइल ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो वो कहाँ की है? वो है ऑप्शन नंबर ए है दक्षिण अफ्रीका। कहाँ की है? दक्षिण अफ्रीका की निवासी शबनीम इस्माइल ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नौ, विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व रेड क्रॉस दिवस सभी को पता है आपको कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है आठ मई को। कब मनाया जाता है? आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। यदि आपको बात करें विश्व रेड क्रॉस दिवस, विश्व रेड क्रॉस संस्था को अब की अब, अब तक कितने बार नोबेल प्राइज से, शांति के नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया? तो वो किया गया है तीन बार। कितनी बार किया गया है? तीन बार किया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दस, हाल ही में भारतीय नौसेना का सबसे पुराना लैंडिंग जहाज जिसको सेवा से मुक्त कर दिया है उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है ऑप्शन नंबर ए है आईएनएस मगर। क्या है? आईएनएस मगर। आईएनएस मगर को सैंतीस वर्ष हो गए अभी तक सेवा देते हुए, तो इनको अब सेवा से मुक्त कर दिया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन, किसे कोल इंडिया के अगले अध्यक्ष के रूप में नामित किया है या नियुक्त किया है? तो किसे किया है? ऑप्शन नंबर ए आपके सामने है Polavarapu M Prasad, option number B है V R Subrahmanyam, option number C है आपके सामने Rajendra Malhotra, option number D है why we Chandrachud.
तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Polavaram M Prasad. क्या हो जाएगा? पोलावरम वरापू एम प्रसाद। देखिए अब मैं ऑप्शन से आपसे आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि ये है वीकली रिवीजन। जो डेली बेसिस पर क्यूज क्लास होती है उसके अंदर मैं आपको चारों ऑप्शन को लेके उसकी डिटेल के माध्यम से आपके सामने चर्चा करता हूँ। तो अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि why we Chandrachud ये आपके हो जाएंगे, ये अब मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है ना, आपको देख लेना है। क्लास डेली बेसिस पे होती है, उसके अंदर चारों ऑप्शन लिए जाते हैं। ये सुपर फास्ट रिवीजन है, जल्द से जल्द इसको किया जाता है, ठीक है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में भारतीय वायुसेना का पहला विरासत केंद्र कहाँ पे स्थापित किया गया? कहाँ पे स्थापित किया गया? तो वो किया गया ऑप्शन नंबर डी चंडीगढ़ के अंदर। कहाँ पे किया गया? चंडीगढ़ के अंदर किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उत्तर प्रदेश में आयोजित होने वाले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स अभी तक कितनी बार हो गए? तो अभी तक दो बार हो गए और तीसरा संस्करण इसका उत्तर प्रदेश के अंदर होने जा रहा है लखनऊ के अंदर। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के अंदर पहला संस्करण हुआ था भुवनेश्वर के अंदर, दूसरा संस्करण हुआ था बेंगलुरु के अंदर और यह तीसरा संस्करण है। इस खेलो इंडिया के अंदर, खेलो इंडिया गेम्स के अंदर तीन तरह के गेम होते हैं। एक होता है खेलो इंडिया यूथ गेम्स, एक होता है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स, एक होता है खेलो इंडिया विंटर गेम्स, ठीक है ना। तो अभी इसमें पूछा है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स जो 2023 में होने वाले हैं उसका शुभंकर क्या रखा गया है? तो वो रखा गया है, उसका नाम है जीतू बारहसिंगा। क्या नाम रखा गया है? जीतू बारहसिंगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ पे स्थापित किया गया या कहाँ पे विकसित किया जा रहा है? तो ये देखो ऑप्शन नंबर ए है असम, ऑप्शन नंबर बी है तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर डी है सी है केरल और डी है महाराष्ट्र। तो कहाँ पे ये अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क स्थापित किया जा रहा है? वो क्या किया जा रहा है? ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा असम। कहाँ पे? असम के अंदर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विश्व थैलेसेमिया दिवस 2023 कब मनाया जाता है? तो विश्व थैलेसेमिया दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है सात मई, ऑप्शन नंबर बी है आठ मई, ऑप्शन नंबर डी है छः मई, option number sorry option number C छः मई हो गया, ऑप्शन नंबर डी है पाँच मई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सही आंसर हो जाएगा आठ मई। अब आठ मई को देखो विश्व थैलेसेमिया दिवस भी मनाया जाता है और विश्व रेड क्रॉस दिवस भी मनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सोलह, आज का लास्ट क्वेश्चन। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री कौन? देवेंद्र फडणवीस ने छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा का अनावरण किस देश में किया है? तो कहाँ पे किया है? तो वो किया है मॉरिशस के अंदर। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा।
मॉरिशस के अंदर छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा का अनावरण किया है। तो आज के लिए बस इतना ही। यदि सेशन पसंद आया है तो सेशन को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल पे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।